नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका हमारे चैनल EXAMSABHA में। और आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे भारत में पाए जाने वाले अलग अलग स्तूप के बारे में। ये आपका बौद्ध बौद्ध धर्म से संबंधित है स्तूप, और इसमें यह मान्यता है कि जब गौतम बुद्ध की मृत्यु होने वाली थी तो उसी समय क्या किया गया कि जब मृत्यु हुई उनकी तो उनका, उनको, उनके अस्थि को, अस्थि का जो आपका ढेर होता है या फिर जिसे इसको राख कहते हैं, तो उस अवशेष को अलग अलग लोग, लोगों में बांट दिया गया, क्योंकि उसमें जो जितने भी राजा थे वो ज़्यादातर लोग बौद्ध धर्म को फॉलो करते थे, तो वो उनके समाधि को अपने हिसाब से बनाना चाहते थे। तो उनके विवाद को समाप्त करने के लिए स्तूप का ये जो प्रयास है वो अलग अलग राजाओं के द्वारा उनको बांट दिया गया, वहीं पे स्तूप का निर्माण किया गया। तो इसी क्रम में बहुत से स्तूप है, लेकिन हम जो महत्वपूर्ण है जो कि एग्जामिनेशन में आपसे पूछ लिया जाता है उनको ध्यान में रख करके आपके अलग अलग स्तूप के बारे में बताएंगे। तो पहला आपका एक ग्रेट स्तूप सांची का स्तूप है जो कि मध्य प्रदेश में है। ये अभी हाल ही में आपका रेलवे के एग्जामिनेशन में पूछा था। बहुत से ऐसे एग्जामिनेशन हैं, हर दूसरे एग्जामिनेशन में आपसे स्तूप के बारे में अवश्य क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। और बौद्ध धर्म के जितने भी आपके मॉन्यूमेंट्स होते हैं, चाहे वो विहार हो, चाहे वो आपको गुफाएँ हों उनसे संबंधित, चाहे वो उनसे संबंधित क्षेत्र हों, ज़रूर पूछे जाते हैं जैन और बौद्ध धर्म से संबंधित। तो स्तूप भी उसमें से एक प्रमुख है। तो सांची का स्तूप जो है आपका मध्य प्रदेश में पाया जाता है। इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं, यहाँ पे मैंने लिखा है उसको आप समझेंगे। तो महान जो सांची स्तूप है वो आपका मध्य भारत में पाया जाता है और ये अब तक का सबसे संरक्षित प्राचीन स्तूपों में से एक है। मतलब बहुत ठीक ढंग से इसमें खंडहर टाइप का नहीं है, ये अभी तक संरक्षित रखा गया है। और इसकी जो संरचना है आपका बहुत पुरानी है और ये बौद्ध स्मारक है, महत्वपूर्ण बौद्ध स्मारक है। और इस विशाल संरचना का जो निर्माण है सम्राट अशोक के द्वारा तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में किया गया था। ठीक है, ये आप याद कभी कई बार आपसे एग्जामिनेशन में यह भी पूछ सकता है कि इस पर्टिकुलर स्तूप का निर्माण किसने किया था। तो आप ये जानिए कि सांची स्तूप का निर्माण जो है वो अशोक के द्वारा कराया गया था और इसका इस इसका जो देखरेख है वो आपका अशोक की पत्नी के द्वारा किया जाता था। तो मैं समझता हूँ सांची स्तूप के बारे में आपको बातें समझ में आ गई होंगी। अगला जो स्तूप है वो आपका है धामेख स्तूप, जो कि आपका सारनाथ में है। आप सीधा सीधा सारनाथ में पाए जाने वाला धामेख स्तूप के नाम बारे में जानेंगे। तो ये आपका सारनाथ जो कि उत्तर प्रदेश में है, वहाँ पे आपका ये स्तूप, इसको ये बहुत फेमस है, इसको आपने कई बार देखा होगा। ये दुनिया में सबसे अधिक देखी जा, जाने वाली और सबसे सम्मानित बौद्ध संरचनाओं में से एक है। और इसको धामक स्तूप भारत के उत्तर प्रदेश नामक स्थान राजना सारनाथ में पाया जाता है। और भारत में बौद्ध तीर्थ यात्रा के लिए सबसे पवित्र स्थानों में से एक है। और सारनाथ उस जगह के रूप में प्रसिद्ध है जहाँ पर भगवान बुद्ध ने बोध गया में ज्ञान प्राप्ति के बाद पहला उपदेश दिया था, तो इसलिए भी फेमस है। और इसके साथ में यहाँ पे स्तूप भी बना हुआ है, तो धामेक स्तूप जो है आपका वो महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट आपका भावीकोंडा स्तूप है जो कि आंध्र प्रदेश में पाया जाता है। और जैसा कि चित्र में जो दिख रहा है आपका भावीकोंडा ही है। सो भावीकोंडा जो बौद्ध परिसर है वो आपका विशाखापट्टनम से लगभग 16 किलोमीटर की दूरी पर समुद्र तल से लगभग 130 मीटर ऊपर एक पहाड़ी पर स्थित है। और यह एक अत्यंत महत्वपूर्ण बौद्ध स्थल है। तेलुगु में भावीकोंडा शब्द का अर्थ होता है कुओं का एक पहाड़ी। और वो भावीकोंडा मठ जो है आपका तीसरी शताब्दी पूर्व ईसा पूर्व में बनाया गया था, ऐसा मान्यता है। तो उम्मीद करता हूँ आपका भावीकोंडा आपसे पूछेगा तो आप बता सकते हो कि हाँ ये आपका विशाखापत्तनम में देखने को मिलता है। नेक्स्ट आपका है चौखंडी स्तूप, जो कि सारनाथ उत्तर प्रदेश में ही पाया जाता है। तो कंफ्यूज मत होइएगा, सारनाथ में आपके दो अलग अलग स्तूप पाए जाते हैं। तो ये आपका है चौखंडी स्तूप, और इसमें अगर बात किया जाए तो ये थोड़ा सा खंडहर हो चुका है, ठीक है, प्रॉपर इसमें डिजाइन नहीं है, लेकिन हाँ देखने से लग जाता है कि हाँ ये स्तूप ही है। तो चौखंडी स्तूप जो है is the one of the important Buddhism stupas in the Sarnath and popular tourism site in Uttar Pradesh. It is believed to be the evolve the century old buried mounds and this large ruined stupa was the initiated build the fourth and sixth century by the terraces temple during the Gupta period. सबसे बड़ी बात क्या है कि ये जो आपका चौखंडी स्तूप है वो आपका गुप्त काल में बनाया गया था। कई बार आपसे एग्जामिनेशन में यह भी पूछ सकता है कि किस काल में बनाया गया था। तो ये चार से लेकर के छठवें सेंचुरी शताब्दी ईस्वी में बनाया गया था और इसको गुप्त पीरियड में बनाया गया था, ठीक है। तो चौखंडी स्तूप जो है mark the site Lord Buddha first met the group of the five ascetics who were later the become the first disciples. So while travelling from the Bodh Gaya to Sarnath, जब बोध गया से सारनाथ के बीच में आ रहे थे वो, तो एक जगह पे वो पांच लोगों से मिले थे, पांच लोगों के एक ग्रुप से मिले थे, और उसी स्थान पे ऐसा माना जाता है कि जब वो सारनाथ जा रहे थे तो उसी बीच में ये स्थान पड़ता है और वहीं पे आपका ये आपका चौ, जो आपका चौखंडी स्तूप है वो आपका दिखाई देता है। अगला है कि रामभर स्तूप, और ये कुशीनगर उत्तर प्रदेश में ही देखने को मिलता है। तो उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में आपका यह महत्वपूर्ण स्मारकों में से एक है। और रामभर स्तूप जो है आपका पचास फीट से अधिक ऊंचाई पे है, यहाँ पे देख सकते हो आप, उसके अवशेष दिखाई दे रहे हैं। और एक ऊंचे टीले पर खड़ा है जो सड़क का सामना करता है, ठीक है, सड़क उसके चारों तरफ है। और सांभर स्तूप कुशीनगर का वह स्थान है जहाँ महात्मा बुद्ध या भगवान बुद्ध का अंतिम संस्कार किया गया था और उन्होंने मोक्ष या महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था। अब जानते हो बौद्ध धर्म में आपका मृत्यु को क्या कहते हैं, महापरिनिर्वाण कहते हैं या मोक्ष मिलना कहते हैं। तो कुशीनगर एक वो स्थान था जहाँ पे महात्मा बुद्ध ने अपना प्राण त्यागा था, महानिर्वाण को प्राप्त हुए थे, परिनिर्वाण को प्राप्त हुए थे। अगला है केसरिया स्तूप, जो कि बिहार में पाया जाता है। यहाँ पे खंडहर अवशेष वहाँ पे देखने को मिल सकता है आपको। तो भगवान बुद्ध को समर्पित केसरिया स्तूप का एक बहुत विशेष महत्व है और ऐसा भी माना जाता है कि 200 ईस्वी सत्र में 750 ईस्वी के बीच में यह आपका बना होगा। और यह उल्लेखनीय संरचना उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण, ठीक है, इंडियन आर्कियोलॉजिकल सर्वे के द्वारा खोजी गई थी। और केसरिया भारत में बिहार राज्य के वैशाली से 55 किलोमीटर उत्तर पश्चिम की तरफ, ठीक है, मतलब कि नॉर्थ वेस्ट की तरफ ये देखने को मिलता है। कहाँ पे? वैशाली से आपका नॉर्थ वेस्ट पचपन किलोमीटर। माना जाता है कि यह उस उस स्थल के सम्मान के लिए बनाया गया था जहाँ भगवान बुद्ध ने निर्वाण प्राप्त किया था, करने की तैयारी करते हुए अपनी यात्रा अंतिम दिन बताए थे, तो वहाँ पे आपका ये बना हुआ है। नेक्स्ट आपका है अनिमेश लोच्चा स्तूप, ठीक है, अनिमेश लोच्चा स्तूप जो है आपका, या ये कह सकते हैं कि बिहार में पाया जाने वाला बोध गया जो महाबोधि टेम्पल है उसके नज़दीक में है ये। और महाबोधि मंदिर परिसर में भगवान बुद्ध के जीवन के संबंधित चार प्रमुख स्थलों पर, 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 पवित्र स्थलों में से एक है। और विशेष रूप से ज्ञान की प्राप्ति यहीं पे हुई थी उनको। और पहला मंदिर जो सम्राट अशोक के द्वारा तीसरे तीसवीं शताब्दी ईसा पूर्व बनाया गया था वो यहीं पे बनाया गया था, महाबोधि मंदिर। और इसके साथ साथ वर्तमान मंदिर पाँचवीं और छठवीं शताब्दी से है, मतलब कि इसमें पुराना जो बौद्ध एक बौद्ध मंदिर था, ठीक है, जो ईंटों से बनाया गया था, उसको बाद में आपका पाँचवीं छठवीं शताब्दी में गुप्तकालीन भारत में एक बार दोबारा उसको अच्छे से बनवाया गया और वो आज का जो मंदिर का स्वरूप दिखाई देता है वो आपका पाँचवीं छठवीं शताब्दी का ही मंदिर है। और ये आपका है महाबोधि टेम्पल बोधगया के पास। अगला है अंथापिंडिका या अनाथ अनाथ पिंडिका स्तूप, जो कि आपका श्रावस्ती उत्तर प्रदेश में पाया जाता है। तो अनाथ पिंडिका या अनाथा पिंडिका जो भी कहना चाहें आप कह सकते हैं। तो ये स्तूप जो है बुद्ध के प्रमुख शिष्यों में से के द्वारा बनाया गया था और यह काफ़ी सुंदर स्तूप है। अगर इसका पूरा कंप्लीट चीज़ें नहीं पाई जाती, लेकिन हाँ ये खंडहर के रूप में दिखाई देता है। और इस प्राचीन स्तूप का शाब्दिक अर्थ है कि वह जो असहाय को खाना खिलाता हो, अनाथ पिंडिका इसीलिए साथ बोला जाता होगा। और आज स्तूप खंडहर के रूप में है, लेकिन इसकी जो शानदार नक्काशी है वो आपका वास्तुकला देखने को मिलती है। और इतिहासकारों और पर्यटकों के द्वारा ये ध्यान आकर्षण का केंद्र है। और ऐसा माना जाता है कि भगवान बुद्ध ने अनाथ पिंडिका के निमंत्रण पर श्रावस्ती का दौरा किया था, जहाँ पे आपका राजगृह में मिले थे और वहीं पे आपका ये बनाया गया है। नेक्स्ट आपका है अंगुलीमाल स्तूप श्रावस्ती उत्तर प्रदेश। श्रावस्ती में अंगुलीमाल स्तूप बनाया गया है और यह भी आपका बौद्धिस्ट साइट ही है। सो अंगुलीमाल स्तूप श्रावस्ती उत्तर प्रदेश में अठारह में श्रावस्ती शहर के अन्य खंडहरों के साथ खुदाई जब की गई तो देख प्राप्त हुआ। और अंगुलीमाल की स्तूप श्रावस्ती भगवान बुद्ध के असीम प्रभाव की गवाही देता है, जिसने भगवान, जिसे भारतीय समाज को विशेष रूप से उत्तरी भारत में पूर्व ईसाई युग का अनुमति दी थी। और अंगुलीमाल के स्तूप श्रावस्ती का नाम जो डाकू के नाम पर पड़ा है, जो अनिवार्य रूप से समाज के ढेरों से संबंधित है। अब अधुरु बुद्धिस्ट स्तूप की बात करेंगे तो ये आपका आंध्र प्रदेश में देखने को मिलता है और ये आपका चौबीस सौ साल पुराना स्तूप माना जाता है। मतलब कि बात करेंगे तो ये लगभग चार शताब्दी ईसा पूर्व में है और ये आपका विनीताय नदी के किनारे स्थित है। और यह स्तूप जो आपका न्यू संघमित्रा अशोक की बेटी जो आपका श्रीलंका के लिए गए थे, रवाना हुए थे, तो वो उसी मार्ग में इन्होंने बनवाया था। नेक्स्ट आपका अमरावती स्तूप है। ये आपका जैसा कि आप देख सकते हैं फोटो में आप काफ़ी आकर्षक है। तो अमरावती जो स्तूप है, महान स्तूप या महाचैत्य आंध्र प्रदेश में 50 मीटर के संभावित व्यास में और 27 मीटर की ऊंचाई पर बनाया गया था, लेकिन इसे बड़े पैमाने पर नष्ट कर दिया गया और अभी जो आपको दिखता है वो आपको केवल अवशेष बचा है।
और ज़्यादातर हिस्सा स्थानीय ठेकेदार द्वारा उन्नीसवीं शताब्दी के दौरान इस्तेमाल किया गया था। चूना मोर्टार बनाते थे और बचे हुए कई कथा कथात्मक राहत और सजावटी जो टुकड़े थे वो आपका सरकारी संग्रहालय में मद्रास और ब्रिटिश संग्रहालय में रखे गए हैं। इस महास्तूप की नींव सम्राट अशोक महान ने महादेव बीकासु द्वारा रखी गई थी और जिन्हें बौद्ध महादंड की प्रचार के लिए महिषा मंडला में प्रतिनियुक्त किया गया था। माना जाता है कि यह पहला निर्माण जो है आपका सादा और मामूली था, लेकिन बाद में इसको बहुत आकर्षक बनाया गया था। लेकिन अभी तो काफ़ी कुछ इसमें नहीं दिखाई देता। नेक्स्ट आपका है कि महास्तूप जो कि आपका थोटला कोंडा में देखने को मिलता है, जो कि आंध्र प्रदेश में है, वो आपका यहाँ पे फोटो में भी आपको दिखाई दे रहा होगा। सो थोटला कोंडा जो है स्तूप, यह आपका बौद्ध बौद्ध स्तूप है। यह विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में देखने को मिलता है और इसमें 300 ईसा पूर्व से ले के आसपास ये आपका पवित्र स्थान था, वहीं पे बनाया गया है। और इस स्थान का खोज भारतीय नौसेना ने उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी नाइन में एक हवाई सर्वेक्षण के दौरान किया था। और पुरातत्व और संग्रहालय विभाग द्वारा उन्नीस सौ अट्ठासी से उन्नीस सौ बानवे तक किए गए उत्खनन में से ये आपका अच्छी तरह से स्थापित थेरवाद या हीनयान बौद्ध मठ के खंडहर के रूप में इसका प्राप्ति हुई है। तो ये कई बार आपके एक्सकेवेशन देर से होने की वजह से प्राप्त होते हैं। अगला है कि शांति स्तूप जो कि धौलागिरी उड़ीसा में है, उसमें आपका क्या पाएगा तो उसको देखते हैं, जिसे शांति पैगोड़ा के नाम से भी जाना जाता है। उन्नीस सौ बहत्तर में बात करेंगे तो जापान बुद्ध संघ और कलिंग निप्पन बुद्ध संघ द्वारा संयुक्त रूप से बनाया गया था इस निर्माण। कई बार आपसे एग्जामिनेशन में यही पूछता है कि किसने निर्माण कराया था, तो आप उन्नीस सौ बहत्तर में जो आपका जापान जापान बुद्ध संघ जो था, क्योंकि आप जानते हो बौद्ध धर्म जो है वो बहुत से जगहों पे आपका फैला हुआ है, जैसे कि जापान मुख्य तौर पे और चाइना, ठीक है, म्यांमार, बहुत से क्षेत्रों में पाया जाता है। तो वो उनका जो बुद्ध संघ है उन्होंने और कलिंग निप्पन जो बुद्ध संघ है, इन दोनों ने मिल करके इस पर्टिकुलर बौद्ध संरचना का संयुक्त रूप से निर्माण करवाया था। मतलब ये नया है आपका। और यह उड़ीसा के धौली हिल में, यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसका फोटो भी देख सकते हैं, तो उड़ीसा के धौली हिल में कलिंग युद्ध के प्रकल्पित स्थल के बीच में बनाया गया है। और पीस पैगोड़ा को घेरते हुए कलिंग के गोर अध्याय के साथ साथ रॉक कट मूर्तियाँ, चैत्य स्तूप स्तंभों में एक विशाल गैलरी भी निर्मित की गई है। नेक्स्ट आपका है देवर कोटार मध्य प्रदेश में स्तूप जो आपका है निर्मित है, वो आपका पत्थरों से बना हुआ आपका देवर कोटार मध्य प्रदेश का स्तूप। ये आपका पुरातत्व तात्विक महत्व का एक स्थान है जो कि मध्य प्रदेश पाया जाता है, जैसा कि सांची भी हमने बताया था मध्य प्रदेश में। यह अपने बौद्ध स्तूपों के लिए जाना जाता है। उन्नीस सौ बयासी में इसको खोजा गया था। इन स्तूपों का जो श्रेय है वो आपका अशोक को जाता है। यहाँ के गोद खोदे गए अगर चार बौद्ध स्तूप ईंट से बने हुए थे और चारों में से सबसे लंबा स्तूप जो है तीस फीट की ऊंचा ऊंचाई वाला है। और फ्रिजेस के सरलीकरण कला पैटर्न था और जानवरों और मानव चित्रों का इसमें चित्रण भी किया गया था। बहुत से स्तूप यहाँ पर आप फोटो में देख सकते हैं मिला है।
और इन सभी प्रतिमानों से पता चलता है कि देऊर कोठार जो है आपका, वो स्तूप प्रसिद्ध रांची के स्तूपों के समय से ही, के पहले से ही अस्तित्व में आया होगा। जैसा कि आपने कई बार सुना होगा कि अशोक ने यह दावा किया था कि मैंने अस्सी हज़ार स्तूप बनाने का, तो अभी हो सकता है कि बहुत सी चीज़ें दब गई हों, बहुत से नष्ट हो गए हों, इसलिए भी नहीं दिखता, नहीं तो कुछ लोग विश्वास नहीं करते कि अस्सी हज़ार स्तूप कैसे बना लेगा। अगला है कि शांति स्तूप जो कि आपका लेह लद्दाख में बनाया गया है, कस-, कश्मीर, लेह लद्दाख कश्मीर, जम्मू कश्मीर में है। अब तो फिलहाल अगर आप लेह की बात करेंगे तो जम्मू कश्मीर कहना भी ठीक नहीं होगा, क्योंकि जो आपका लेह क्षेत्र पाया जाता है वो कहाँ पाया जाता है, लद्दाख में पाया जाता है, तो अब यूनियन टेरिटरी से अलग हो चुका है। फिलहाल अभी आप ये समझिए कि शांति स्तूप जो है वो आपका उसमें खासियत क्या है। तो एक ऊंची पथरीले रिज में आपका लेह पर बना हुआ आपका बौद्ध के विशाल सफ़ेद प्रायोजित पंडित को बौद्ध धर्म में पच्चीस सौ साल पुराना माना जा सकता है। और विश्व शांति को बढ़ावा देने के लिए जापानी भिक्षुओं द्वारा उन्नीस सौ तिरासी से उन्नीस सौ इक्यानवे के बीच में इसको रिन्यू कराया गया, इसको बनवाया गया। और ये प्रमुख पर्यटन आक-, आकर्षकों में से एक है और इसमें धार्मिक महत्व भी है। आसपास की पर्वत श्रृंखलाओं के शानदार दृश्य भी यहाँ से देखने को मिलते हैं। और यह आपका जापान और भारत के बीच में जो आपका अद्भुत संबंध है उसको भी यहाँ पे उसकी व्याख्या करता है। इसी तरीके से द्रोदुल चोर्टेन स्तूप जो कि, अ, सिक्किम पाया जाता है, इसका निर्माण जो है 1945 में तिब्बत बौद्ध धर्म के जो आपका निंगमा के आदेश पर किया गया था, रिनपोछे ने करवाया था, तल्लिख रिनपोछे ने, ठीक है, बौद्ध धर्म के जो निंगमा थे उनके आदेश पर कराया गया था। इस स्तूप में 108 प्रार्थना पहियों से घिरा हुआ है और जिस, जिनमें से सभी तिब्बती मंत्र यहाँ पे लिखे हुए हैं। और चोर्टेन स्तूप के अंदर कंजूर पवित्र पुस्तक अवशेष, संपूर्ण मंत्र और कई धार्मिक वस्तुएं भी यहाँ पे रखी गई हैं। इमारत में लगभग 700 भिक्षु रह सकते हैं और मुख्य एक के बाद एक आपका छोटे स्तूप बनाए गए हैं। उनमें से एक आपका झंगचुंग चोर्टेन स्तूप भी है जो इन उनकी मृत्यु के बाद तुलसीप रिनपोछे की याद में बनाया गया था। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं स्तूप आपको काफ़ी अच्छा भी दिख रहा होगा। अगला है आपका नामग्याल स्तूप जो कि तिब्बत, जो धर्मशाला हिमाचल प्रदेश में है, आपका तिब्बत के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान बनाए गए, जान गंवाने वाले लोगों के सम्मान में बनाया गया था। ठीक है, और प्रार्थना के पहिए से घिरे सुंदर जो ढांचे हैं उनको महान सम्राट सम्राट अशोक के समय तीसरी शताब्दी में निर्मित संरचना के सम्मान में किया गया था। और स्तूप जो है आपका एक छोटे कक्ष और शाक्यमुनि बुद्ध की छवि को चित्रित करता है, यह भी आप देख सकते हैं। अगला है क्लेमेंट टाउन स्तूप जो कि देहरादून उत्तराखंड में देखने को मिलता है, ये भी आपका काफ़ी सुंदर तरीके से बनाया गया है। सो यह लोकप्रिय है आपका विश्व शांति का के लिए प्रसिद्ध है और एक सौ पचासी फीट ऊंचा है। चौड़ाई की बात करेंगे तो सौ वर्ग फीट है और दो एकड़ के बीच में हरे बगीचों के शानदार स्तूप बनाया गया है। सो स्तूप की कलाकृति बात करेंगे तो बौद्ध कला का शानदार उदाहरण पेश करता है। तिब्बती बौद्ध कला की बेहतरीन परंपरा का निष्पादन करने वाला है। इसमें भित्ति चित्रियाँ भी बनाई गई हैं और श्राइन कमरों में यहाँ पे देखने को मिल सकता है। 103 फीट की ऊंची प्रतिमा है जो दलाई लामा को समर्पित है। ठीक है, दलाई लामा के बारे में आप जानते ही होंगे। गोरसाम चोर्टेन अरुणाचल प्रदेश, ये आपका एक महत्वपूर्ण धार्मिक स्थल है जो कि गोरसेम चोर्टेन क्षेत्र का सबसे बड़ा स्तूप है और ये आपका 90 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है तवांग से, तवांग वैली से, ठीक है। यह बारहवीं शताब्दी में मोनपा भिक्षु जो आपका लामा प्रधान द्वारा स्थापित थे उनके द्वारा बनाया गया था। और जो चोर्टेन के शिखर में एक अर्धगोलाकार गुंबद है जो तीन सीढ़ीदार मंच में स्थित है, ये आपका बहुत ही विशेष तौर पे उल्लेखनीय है। इस तरीके से भारत में जितने आपका मुख्य तौर पे स्तूप पाए जाते थे उसको हमने यहाँ पे चर्चा की, आपको डिटेल में समझाने की कोशिश की। इसी तरीके से वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।